स्टार जैवलिन थ्रो नीरज चोपड़ा ने इतिहास रच दिया है। उन्होंने वर्ल्ड एथलीट चैंपियनशिप 2023 में गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया है। बता दें, नीरज चोपड़ा ने पहला थ्रो जरूर फाउल किया था, लेकिन दूसरे ही थ्रो में 88.17 मीटर दूर भाला फेंककर गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया है। वहीं आपको बताते चलें, पूरे मैच में इससे आगे कोई भी एथलीट भाला नहीं फेंक सका। यह चैंपियनशिप हंगरी के बुडापेस्ट में हुई। मेंस जैवलिन थ्रो इवेंट्स का फाइनल मुकाबला रविवार यानी 27 अगस्त को खेला गया। इस चैंपियनशिप में पाकिस्तान के arshad nadeem दूसरे नंबर पर रहे। उनका बेस्ट थ्रो रहा जो उन्होंने तीसरे थ्रो में हासिल किया था। बता दें, यह भारत के लिए वर्ल्ड एथलेटिक्स चैम्पियनशिप के ट्रैक एंड फील्ड कैटेगरी में पहला गोल्ड आया है। नीरज चोपड़ा इस कैटेगरी में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। इससे पहले अंजू बॉबी जॉर्ज ने 2003 में लॉन्ग जंप में ब्रॉन्ज मेडल जीता था, जबकि नीरज चोपड़ा ने 2022 में चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीता था। नीरज चोपड़ा पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए भी क्वालिफाई कर चुके हैं। पेरिस ओलंपिक 2024 26 जुलाई से लेकर 11 अगस्त तक खेला जाएगा। जैवलिन थ्रो के फाइनल में नीरज चोपड़ा के अलावा भारत के डीपी मनु और kishore jena भी मेडल के लिए उतरे थे, मगर किशोर पांचवें और मनु छठे नंबर पर रहे। बताते चलें, पिछले वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 अमेरिका में हुई थी, जिसमें नीरज चोपड़ा ने सिल्वर मेडल जीता था और वह इस बार यहां गोल्ड के दावेदारों में शुमार थे। उन्होंने दमदार प्रदर्शन कर इस बार गोल्ड अपने नाम किया। इसी के साथ नीरज चोपड़ा ने ओलंपिक और वर्ल्ड एथलीट चैंपियनशिप दोनों में गोल्ड जीतने वाले भारतीय दिग्गज निशानेबाज अभिनव बिंद्रा के ऐतिहासिक रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।